नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो सीधे MPTET varg 3 की परीक्षाओं में देखने को मिल रहे हैं, जो 5 मार्च 2022 से स्टार्ट हुई है MPTET varg 3 की परीक्षा। तो आज का हम मोटिवेशन को पढ़ते हैं। मायूस मत हो बंदे, वजूद तेरा छोटा नहीं। मायूस मत हो बंदे, वजूद तेरा छोटा नहीं, तू वह कर सकता है जो किसी ने सोचा नहीं। तो दोस्तों चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। जो सीधे एग्ज़ाम में पूछे गए हैं वो क्वेश्चन है 5 मार्च से जो परीक्षा स्टार्ट हुई है शिक्षक पात्रता परीक्षा की, उसमें पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। ये है मैथ्स पेडागोजी में जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है आज का, कक्षा चार क्या है? कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामितीय पाठ के लिए आकलन निर्देश होंगे। तो मैं सीधा उत्तर बताता हूँ इसका क्या आकलन उद्देश्य होंगे कक्षा चार के लिए ज्यामिति पाठ में। तो आंसर है इसका, रेखा किरण और रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है। ठीक है, कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामितीय पाठ के लिए आकलन निर्देश होंगे, तो वो क्या होंगे? रेखा किरण और रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है। दूसरा प्रश्न हमारा, गणित पाठ्य पुस्तक की सामग्री का विकास किस रूप में होना चाहिए? दूसरा प्रश्न क्या है? गणित पाठ्य पुस्तक की सामग्री का विकास किस रूप में होना चाहिए? तो इसका आंसर है दूसरा विकल्प, तर्कसंगत रूप में। तीसरा प्रश्न है, माध्यमिक स्तर के बाद गणित की कौन-कौन सी शाखाएं पाठ्यक्रम सम्मिलित हो जाती है? तो कौन-कौन सी हो जाती है? अंकगणित, बीजगणित, ज्यामिति, ये सभी चीज़ें माध्यमिक स्तर पर सम्मिलित हो जाती है। चौथा प्रश्न है, विद्यालय पाठ्यक्रम में गणित का महत्व है। तो क्या-क्या महत्व है गणित का विद्यालय स्तर पर पाठ्यक्रम में? पहला है ज्ञान एवं कौशलों की प्राप्ति में, दूसरा बौद्धिक आदतों के विकास में, तीसरा वांछित दृष्टिकोण पैदा करने में, और इसका सही आंसर है ये सभी। तो ये सभी विद्यालय पाठ्यक्रम में गणित का महत्व को बताते हैं और उसको विका-, विकसित करते हैं। प्रश्न पाँच, निम्न में से कौन से विकल्प में गणित की भाषा की झलक है? तो किसमें है झलक? यात्रा के दौरान मीरा ने दस किलोमीटर की दूरी पैदल तय की है। ठीक है। छठा क्वेश्चन है, आकांक्षा गणित की अच्छ-, एक अच्छी अध्यापिका बनना चाहती है। गणित की अच्छी अध्यापिका के लिए आवश्यक है कि उनके पास क्या हो? तो इसका आंसर है गणितीय विषय वस्तु को वास्तविक जीवन से जोड़ने के लिए अवधारणात्मक ज्ञान, समझ और योग्यता होनी चाहिए। ठीक है, प्रश्न सात, प्रश्न सात में क्या है, किन दो संख्याओं का गुणा करने पर 24 गुणनफल प्राप्त होगा? तो किन दो संख्याओं का गुणन गुणा करने पर 24 प्राप्त होगा? इसका आंसर है मुक्त अंत वाला प्रश्न है क्योंकि इसके एक से अधिक उत्तर है। ये इसका सही उत्तर है। प्रश्न आठ, चार्ट समझने के लिए प्रयोग करना चाहिए। तो किसका प्रयोग करना चाहिए चार्ट समझने के लिए? तीसरा विकल्प इसका सही है, संकेतक का। ठीक है, चार्ट को समझने के लिए। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नौ, गणित शिक्षण में मूल्यांकन का कौन एक उद्देश्य नहीं है? तो कौन सा नहीं है? इसका आंसर है बालकों के व्यवहार के साथ छेड़छाड़ करना। ठीक है, ये सभी ये ये उद्देश्य नहीं है। बाकी गणित शिक्षण में मूल्यांकन का क्या क्या उद्देश्य है तो उसमें ये आ जाएंगे पाठ्यक्रम में आवश्यकता अनुसार बदलाव करना, नवीनतम शिक्षण विधियों की खोज करना और बालकों की अधिगम संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना। प्रश्न दस, गणित शिक्षण में मूल्यांकन निम्न में से किस उद्देश्य की पूर्ति करता है? तो ये जो चार विकल्प है ये इन सभी की पूर्ति करता है। जैसे एक, शिक्षण व्यूह रचना का विकास करने में, बालकों को सीखने की उत्तम तरीका बताने में, तीसरा है उपचारात्मक शिक्षण पर बल देना। तो ये सभी इसका सही आंसर है। प्रश्न ग्यारह, गणित में प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो कौन सा सत्य है? इसका पहला विकल्प सही है, प्रतिचित्रण स्थानिक चिंतन को बढ़ाता है। ठीक है, प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो कौन सा है? प्रतिचित्रण स्थानिक चिंतन को बढ़ाता है। अगला क्वेश्चन है बारहवां, यदि आपकी नियुक्ति कक्षा पाँच तक के स्कूल में हो जाती है तथा आप गणित के अध्यापक हैं, पहले दिन कक्षा में आ जाते हैं तो आपका प्रथम कार्य होगा। तो क्या कार्य होगा कि बच्चों के ज्ञान और भावना के विषय में पता लगाना। ठीक है, ये क्वेश्चन हो सकता है सीधे परीक्षा में देखने को मिले, इसलिए इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ कर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित शिक्षण के दौरान बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व एक शिक्षक को किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना आवश्यक है? तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, हो सकता है सीधे परीक्षा में देखने को मिले। तो इसका सही आंसर है संबंधित पाठ्य के उद्देश्य। क्या बोला गया क्वेश्चन में कि गणित गणित शिक्षण के दौरान बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व शिक्षक को किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए? तो जो पाठ पढ़ा रहे उसके शैक्षणिक उद्देश्य का पता कर लेना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, गणित शिक्षण में त्रुटियों के विश्लेषण हेतु अपेक्षित अधिगम सफलता किसकी शिक्षण दक्षता पर निर्भर करती है? तो किसकी? शिक्षक की, क्योंकि भाई कोई भी शिक्षक पढ़ाएगा तो उसी की दक्षता पर निर्भर करेगा ना कि बच्चे कितना समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है प्रश्न पंद्रह, गणित पढ़ाने के एक उपागम के रूप में समस्या समाधान के बारे में चर्चा करते हुए शिक्षकों ने चार विचार बताए। निम्नलिखित में से कौन सा विचार इस उपागम के वास्तविक अर्थ को उचित सिद्ध नहीं करता है? तो इस पे नहीं करता है पूछा है, तो मैं पहले आंसर बता देता हूँ कि कौन सा उपागम है जो वास्तविक अर्थ को प्राप्त नहीं करता है। तो वो उसका आंसर है तीसरा, मेरे विचार से समस्या समाधान और गणितीय तर्कणा में कोई सहसंबंध नहीं है। तो इसके मैं तीन विकल्प जो उचित अर्थ बताते हैं, सिद्ध करते हैं गणित के बारे में, मैं वो पढ़ लेता हूँ। एक, मेरे विचार से गणित की पाठ्य पुस्तक के कई प्रश्न समस्या समाधान के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, सही बात है भाई। दूसरा है, मेरे विचार से समस्या समाधान को गणित, सामान्य गणित की कक्षा से जोड़ना बेहतर होता है, सही बात है। और चौथा जो सही है वो है, मेरे विचार से समस्या समाधान के प्रश्न वास्तविक जीवन की स्थितियों बनाए जाने चाहिए, तो ये भी सही है। अब हम नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं वो किसके हैं? पर्यावरण पेडागोजी के, ठीक है। ये हमारा ओपन हो गया पर्यावरण पेडागोजी के, जो पेपर में सीधे देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, ये वही क्वेश्चन है। कृपया इग्नोर करके वापस नहीं जाना, नहीं तो पेपर से वापस आओगे और मेरी वीडियो को देखोगे फिर कहोगे कि आपने एकदम सही क्वेश्चन बतलाए थे। तो ठीक है दोस्तों, मैं अगला क्वेश्चन, अगला पर्यावरण के क्वेश्चन पढ़ता हूँ। पहला प्रश्न है इसमें, वह स्थान जहाँ हम निवास करते हैं कहलाता है, क्या कहलाता है? स्थानीय परिवेश कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रव्य दृश्य साधनों के प्रयोग का तर्क इस तथ्य पर आधारित है कि इससे हमारी दोनों इंद्रियाँ सक्रिय होती। दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग से क्या तात्पर्य है? इससे हमारी दोनों इंद्रियाँ सक्रिय होती। कौन कौन सी? देखने की आंखें और दृश्य, सॉरी श्रव्य हमारे कानों, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, तापमान, प्रकाश, वर्षा, मिट्टी, खनिज इत्यादि कारकों या स्थितियों का संबंध होता है, किससे होता है? तो इनका है अजैविक घटक से है, ठीक है। ये तापमान, प्रकाश, वर्षा, मिट्टी, ये अजैविक घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा, सूक्ष्म पर्यावरण का तात्पर्य होता है, क्या होता है? जीव का निकटतम स्थानीय वातावरण। देखिए दोस्तों, इग्नोर करके क्लास को स्किप करके ये मत सोचना कि ये कोई बड़े यूट्यूबर का नहीं है, इसने कुछ नहीं किया, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, इसलिए इग्नोर करके मत जाना। प्रश्न पाँच, अभिव्यक्ति के लिए प्रमुख अनिवार्य तत्व हैं। तो कौन से तत्व हैं? ए और बी दोनों। तो कौन कौन से ए और बी? शिक्षण के बीच प्रश्न पूछना, बिल्कुल पूछना चाहिए जैसे मैं पूछ रहा अभी। दूसरा है मुखर एवं मतलब मुख एवं लिखित अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करना चाहिए बच्चों को, बिल्कुल भाई करना चाहिए। प्रश्न छठा, स्थानीय परिवेश में निम्न कौन से घटक सम्मिलित है? तो कौन से घटक सम्मिलित है? इसमें भौतिक घटक है, सामाजिक घटक है, सांस्कृतिक घटक है। इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी स्थानीय परिवेश के लिए सम्मिलित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है प्रश्न सात, पर्यावरण प्रदूषण। इसका सही आंसर है कि इस पे सभी आएंगे। वायु प्रदूषण में शामिल है, बिल्कुल है, जल प्रदूषण में शामिल है, पर्यावरण प्रदूषण के अंतर्गत आते हैं, ध्वनि प्रदूषण भी शामिल है, ये सभी इसका आंसर है। प्रश्न आठ, पर्यावरणीय समस्याओं का मुख्य कारण है। तो क्या कारण है मुख्य? इसका आंसर है ए, प्राकृतिक संसाधनों का अपव्यय। ठीक है, पर्यावरण क्या है क्वेश्चन? पर्यावरणीय समस्याओं का मुख्य कारण क्या है? प्राकृतिक संसाधनों का अपव्यय। ठीक है, नौवां क्वेश्चन है, सतत तथा व्यापक मूल्यांकन के उद्देश्य हैं। सतत तथा व्यापक मूल्यांकन के उद्देश्य हैं, तो क्या है? इसका सही आंसर होगा दो है इसके जो सही आंसर इसमें ए और बी। तो ए का जो आंसर दिखा रहा है इस पे वो क्या है? व्यापक आधारित अधिगम। ठीक है, दूसरा है व्यवहारगत परिणामों के मूल्यांकन पर आधारित अधिगम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है प्रश्न दस, किस शिक्षण सहायक सामग्री से छात्रों को उच्च कोटि का पुनर्बलन प्राप्त होता है? वाह वाह वाह, ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आ सकता है। इसका सही आंसर है कंप्यूटर। उच्च कोटि का पुनर्बलन किससे मिल सकता है? सहायक सामग्री जो है कंप्यूटर में हम सब चीज़ें दिखा सकते हैं। प्रश्न ग्यारह, परिवेशीय भ्रमण किस प्रकार के स्थानों पर किया जा सकता है? कैसे स्थानों पर किया जा सकता है? तो इसके सभी जो विकल्प हैं वो सही हैं, क्योंकि पानी शुद्ध शुद्धिकरण के स्थान पर भ्रमण कर सकते हैं, मौसम विज्ञान कार्यालय पर भी भ्रमण कर सकते हैं, कृषि विकास केंद्र पर भी भ्रमण कर सकते हैं। इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। प्रश्न बारह, पर्यावरण अध्ययन के की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी कथन का प्रयोग करना। तो इसका सही आंसर क्या है? पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी का कहानी कथन का प्रयोग करना। इसका आंसर है स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने के जरिए करने की योग्यता का विकास करने में मदद करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ है?
तो क्या लाभ है इसमें? तीनों विकल्प सही हैं तो उपरोक्त सभी आएगा। क्या लाभ है पर्यावरण शिक्षा से? पर्यावरण के महत्व का ज्ञान होता है, बिल्कुल। पर्या दूसरा है पर्यावरण प्रदूषण के कारणों की जानकारी होती है, ओके। तीसरा है प्रदूषण के प्रभाव से बचने के उपाय ज्ञात होते हैं, सही बात है। इसका सही आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है पर्यावरण अध्ययन है। ऐसे कभी-कभी छोटे-छोटे से प्रश्न आ जाते हैं दोस्तों परीक्षाओं में और हम वहाँ पर देखते रहते हैं कि इसका क्या आंसर है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? पर्यावरण अध्ययन है तो क्या है? प्राकृतिक और मानव निर्मित पर्यावरण और इन दोनों के मध्य होने वाली अंतर क्रियाओं का अध्ययन, ठीक है, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न पंद्रह, पर्यावरण शिक्षा से आपका अभिप्राय है। क्या अभिप्राय है अभी पर्यावरण शिक्षण से? तो क्या है? पर्यावरण को दूषित होने से बचाया जाए, ये पर्यावरण शिक्षा का अभिप्राय है। अब हम अगले जो क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं संस्कृत से, ठीक है। संस्कृत के जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, बहुत सारे लोगों का सेकंड सब्जेक्ट जो सेकंड लैंग्वेज है वो संस्कृत है, तो आज हम संस्कृत को भी देखेंगे। संस्कृत में कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं ये देखो, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि संबोधन चा क्या है क्वेश्चन, संबोधन चा सूत्र से विभक्ति होती है, कौन सी होती है? प्रथमा विभक्ति होती है दोस्तों संबोधन चा से। दूसरा क्वेश्चन है हरि हरीम भजती मैं हरीम क्या है? हरीम क्या है? हरीम जो है कर्म है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है तीसरा, कर्मणि द्वितीय सूत्र में इस सूत्र का अधिकार है, किस सूत्र का अधिकार है? तो इसका है अनभिहिते। चौथा क्वेश्चन है अकथित कर्म के परिगणन में यह धातु है, कौन सी धातु है? ची धातु है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न पाँच, अकर्मक धातु के योग में अद्वयवाचक शब्द की संज्ञा है, कौन सी संज्ञा? कर्म संज्ञा है इसमें। अगला क्वेश्चन है प्रश्न छः, अकथितम च कैसा सूत्र है, कौन सा सूत्र है? इसका सही आंसर है डी। ये जो सूत्र है अकथितम चा, ये किसका सूत्र है? तो ये संज्ञा का सूत्र है, ठीक है। फिर सातवां क्वेश्चन है धातुओं में अंतिम गण है, कौन सा अंतिम गण है? चुरादिगण। प्रश्न आठ, वह लकार जो केवल वेद में पाया जाता है वो कौन सा लकार है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में डायरेक्टली देखने को मिलने वाला है। इस वेदों में कौन सा लकार पाया जाता है? लेट लकार। याद रखना दोस्तों इस क्वेश्चन को।
कृष्णा में प्रथमा विभक्ति का कारण है। कृष्णा में प्रथमा विभक्ति का कारण है, तो क्या कारण है? प्रतिपादिकार्थ इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, परिणाम मात्र में प्रयुक्त होने वाली विभक्ति है। ये क्वेश्चन रीड में भी पूछे गए थे, इसी तरीके से अच्छे से पढ़कर जाना। ये जो सब्जेक्ट है संस्कृत, ये बहुत ही मददगार होते हैं हमको परीक्षा में अंक दिलाने के लिए। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? परिमाण मात्र में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त होती है? प्रथमा। अब मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकालने वाला हूँ जो सीधे सीधे पूछे जा रहे हैं किसमें? साइकोलॉजी में, मनोविज्ञान में। ये क्वेश्चन आपको, आप वापस आकर कहोगे कि आपने जो है बहुत ही हमारी बहुत ही अच्छे क्वेश्चन बताए जो हमको सीधे परीक्षा में देखने को मिले। पहला क्वेश्चन है हमारा, कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार, ये बाल विकास चल रहा है दोस्तों। अब मैं इसका पहला क्वेश्चन पढ़ता हूँ। प्रश्न एक, कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार पूर्व नैतिक अवस्था की अवधि है। तो कौन सी अवधि है जो पूर्व नैतिक अवस्था की अवधि है? ये है जन्म से दो वर्ष की आयु तक, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास की अवस्था के सिद्धांत के अनुसार नैतिक या चरित्र चरित्रिक विकास की चरम अवस्था है। तो क्या है? आधारभूत आधारयुक्त आत्मचेतना अवस्था। देखिए दोस्तों, हो सकता है आपने बहुत सारे यूट्यूब पर पढ़े होंगे, सब कुछ किए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो व्यक्ति उसका चैनल मान लो उसके में सब्सक्राइबर नहीं है या फिर और वीडियो नहीं है तो उस वो क्या बताएगा, हो सकता फालतू चीज़ें बता रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जो पढ़ रहा हूँ वही चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ें एग्ज़ाम में पूछी जा रही है। मैं खुद लोगों से पूछ रहा हूँ, फ़ोन कर कर के पूछता हूँ कि भाई आज एग्ज़ाम में क्या आया, तो वो बताते हैं मेरे को, वही क्वेश्चन मैं तुमको बता रहा हूँ। इसलिए इग्नोर करके मत जाना। आधा घंटा एक घंटा शायद मेरे वीडियो पे ख़राब होगा आपका, लेकिन पूरा देख कर जाना। हो सकता है दो से तीन नंबर भी इनमें से मिल गए ना तो आपकी लाइफ बन सकती है। प्रश्न तीसरा है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की अंतिम अवस्था कौन सी है? तो कौन सी अंतिम अवस्था है? औपचारिक संक्रिय अवस्था, ठीक है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की के सिद्धांत का निहितार्थ है। तो क्या है? सहयोगात्मक समस्या समाधान इसका निहितार्थ है। प्रश्न पाँच, वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? तो किस पर बल देते हैं वाइगोत्स्की जी? वो जो है सामाजिक पर बल देते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रश्न छः, वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के किस पहलू को नज़रअंदाज किया जाता है? किसको किया जाता है? जैविक जैविक सिद्धांत को, ठीक है।
प्रश्न सात, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्पित होता है? किसके द्वारा समर्पित होता है? एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध कराने से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न आठ, पियाजे का सिद्धांत अवलोकन पर आधारित है, तो किस पर आधारित है ये? अपने बालक पर। पियाजे ने किस, किसके ऊपर ये वो किया था, किस पर सिद्धांत, किस पर प्रैक्टिकल किया था? तो अपने बच्चे पर, ठीक है, पियाजे ने। सॉरी, वो गलती से टच हो गया एडवर्टाइजमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है? किस अवस्था में करने लगता है भाई ये चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं? तो ये है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था 11 से 16 वर्ष की अवस्था में। ये याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इग्नोर ना करें। प्रश्न दसवां, जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी में प्रभावशाली तरीके से सीखता है, तो ये सिद्धांत किसका है? तो ये है थॉर्नडाइक द्वारा ये दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टंकण कार्य कंप्यूटर पर यदि निरंतर अभ्यास नहीं करते हैं तो भूल जाते हैं, यह किस सिद्धांत के अनुसार है? तो यह किस सिद्धांत के अनुसार है? थॉर्नडाइक के सिद्धांत के अनुसार। टंकण कार्य कंप्यूटर, ये याद रखना, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक होने के नाते आप सीखने के किस नियम को नहीं अपनाएंगे? तो किसको नहीं अपनाएंगे? प्रलोभन का नियम, क्योंकि हम किसी को लालच देकर तो नहीं पढ़ा सकते ना, एटलीस्ट बच्चों को तो लालच देकर नहीं पढ़ाना है हमको। अगला क्वेश्चन है, पावलोव ने शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत कब प्रतिपादित किया? तो इन्होंने किए थे नाइनटीन, नाइनटीन ज़ीरो फोर पर, ठीक है। और ये पहले शिक्षा शास्त्री है जिन्हें मनोविज्ञान में इनको वो मिला है नोबेल पुरस्कार। और ये क्या थे? ये पशु चिकित्सीय चिकित्सक थे। अगला क्वेश्चन है प्रश्न चौदह, अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है। तो क्या है प्रभावित करने वाला कारक? ये सभी हैं, जैसे परिपक्वता, अभिप्रेरणा, परीक्षण, वातावरण। तो इसका सही आंसर है उपर्युक्त सभी। पावला, प्रश्न अगला पंद्रह, पावलोव के प्रयोग से अधिगम के एक प्रसिद्ध सिद्धांत खालिस्तान का निर्माण हुआ है। तो किसका? सबलीकरण के सिद्धांत का। पावलोव के प्रयोग से अधिगम के एक प्रसिद्ध सिद्धांत का निर्माण हुआ है, किसका? सबलीकरण के सिद्धांत का। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं बताना चाहता हूं दोस्तों, इसमें क्या दिखा रहा है, अब मैं आपको फिर से कि N C R T E V S की तरफ ले जाना चाहता हूँ। ये ई वी एस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम डायरेक्ट एग्जाम में दिखने वाले क्वेश्चन है। पहला प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण किस इकाई द्वारा मापा जाता है? तो ये मापा जाता है हमारे डेसिबल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण आधुनिक युग का है? तो इसमें क्या आएगा? हल।
हल जो हम खेती में यूज़ करते हैं। प्रश्न तीसरा है, सूर्य के चारों ओर सबसे तेज परिक्रमा कौन सा ग्रह करता है? तो ये करता है हमारा बुध। ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, चाहो तो आप खुद एग्जाम देने जाओगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ सही में यहाँ की जो क्वेश्चन है वो सीधे एग्जाम में दिख रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक योग विद्यालय नहीं है? तो कौन सा नहीं है? प्रत्याहार वाला। बाकी योग्य विद्यालय जो है ज्ञान वाले हैं, भक्ति वाले, राज वाले सभी। अगला क्वेश्चन है प्रश्न पाँच, स्कूली बच्चों को योग सिखाने का उद्देश्य उनके खालिस्तान का विकास करना है। तो किसका विकास करना है? शारीरिक तंदुरुस्ती का, मानसिक स्वास्थ्य का, भावात्मक स्थिरता का। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। प्रश्न छः, निम्नलिखित में से किस अधिनियम का उद्देश्य वनों की कटाई को नियंत्रित करना था? तो इसमें क्या आ जाएगा सही आंसर इसका तीसरा, वन संरक्षण अधिनियम 1980। अगला क्वेश्चन है, हमारे भोजन में स्टार्च की उपस्थिति का परीक्षण करने के लिए निम्न में से किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है इसमें? आयोडीन का। अगला क्वेश्चन प्रश्न आठ, निम्नलिखित में से कौन सी पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा की जाने वाली एक प्रमुख गतिविधि नहीं है? तो कौन सी गतिविधि नहीं है? बाल श्रम की रोकथाम और नियंत्रण। ठीक है, बाकी पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा की जाने वाली जो प्रमुख गतिविधियां हैं वो ये तीनों हैं। कौन कौन सी? वनस्पतियों, जीवों, वनों और वन्य जीवों का संरक्षण और सर्वेक्षण। फिर इसके बाद ये भी है तीसरा जो है अपमानित क्षेत्रों का पुनर् पुनः पुनर्वितरण और पुनर्जनन या फिर पुनर्निर्माण। ठीक है, चौथा है विधानों के ढांचों में पर्यावरण का संरक्षण। अगला क्वेश्चन है, डोंगा घरों के संबंध में कौन सा विकल्प सही है? ये डायरेक्ट एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है। तो कौन सा है? ये पानी में बने घर हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, उस पक्षी का उस पक्षी की पहचान करें जो घर जो घास के साथ पेड़ के शीर्ष पर अपना घोंसला बनाता है और पत्थरों के बीच अपने अंडे देता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है वीवर पक्षी जो है सबसे पेड़ की ऊंची चोटी पर अपना वृक्ष बनाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजाति में से कौन सी अपने तंबू को रेबो नाम से बुलाती है? कौन सी जनजाति है जो अपने घरों को तंबू के नाम से बुलाते हैं? तो वो कौन सी है? लद्दाख की चांगपा जनजाति जो है अपने घरों को तंबू के नाम से बुलाते हैं। अगला जो है देखिए ये यहाँ पर लिखा हुआ कि पर्यावरण के इन प्रश्नों के माध्यम से संविदा शाला शिक्षक वर्ग तीन की परीक्षा की तैयारी पक्की। इसका मतलब ये है कि यहाँ से दो या तीन क्वेश्चन आने स्वैर है।
ये वो क्वेश्चंस हैं जो सीधे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, wild life wild life institute of India W I I कहाँ स्थित है? तो ये हमारे स्थित है देहरादून में। दूसरा प्रश्न है, अपशिष्ट उत्पादों को खाने वाले जीवों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? मृतक भक्षी कहा जाता है। रेड डाटा बुक किससे संबंधित है? तो यह है विलुप्त विलुप्ति के करीब जीवों की जिस पे एंट्री होती है, जो जीव विलुप्त होते हैं उनका जो रिकॉर्ड रहता है वो रेड डाटा बुक में लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? तो इसमें उल्लू मत लगाना दोस्तों, इसका सही आंसर है मैना। अगला क्वेश्चन है पांचवा, मानवों के पेट में आमाशय रस की प्रवृत्ति होती है और भो, वह भोजन के पाचन में सहायता करता है। तो वो क्या करता है? अम्लीय जो क्षार होते हैं वो करते हैं मदद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोग का समुच्चय कौन सा है? ये क्वेश्चन भी आएगा, इसका सही आंसर है डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया। ये तीनों याद रखना मच्छरों से फैलने वाले रोग हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी में एक साथ नहीं रहता है? तो वो कौन नहीं रहता? मकड़ी। मकड़ी कभी भी आपने देखा होगा सिंगल रहता है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न आठ, टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? तो ये किसका उपग्रह है? ये शनि का उपग्रह है, ठीक है। किस देश में क्रिसमस का त्यौहार गर्मियों में मनाया जाता है? तो कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया पे, सैन वाटसन के एरिया में। वो जो है ना, एक अपने बहुत ही अच्छे क्रिकेटर, मेरे को नाम नहीं आ रहा, जिसने वो नैना मदत्तवल्ली वाले गाने पे वो किया है, डेविड वार्नर, ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है, सूर्य, प्रश्न दस, सूर्य से निकटतम ग्रह कौन है? तो सूर्य के निकटतम सभी को पता है बुध है। अगला क्वेश्चन है, गिर वन्य जीव अभ्यारण्य निम्न में से किस वन्य जीव का संरक्षण करता है? तो किसका करता है? शेर का। देखो दोस्तों, हो सकता है आपको लगता होगा कि ये कि इस क्लास से क्या क्वेश्चन आएंगे नहीं आएंगे, लेकिन ये भी बता दूं कि इस क्लास से हो सकता है तीन से पाँच नंबर के क्वेश्चन आए, आपका एक घंटे का समय ही लगेगा, लेकिन उससे हो सकता है आपके तीन चार नंबर भी मिल जाए ना, तो बहुत बड़ी बात होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है? तो कौन सी पाई जाती है? वही कैक्टस। मरुस्थ मरुस्थलीय प्रदेशों में कैक्टस पाया जाता है। प्रश्न तेरह, ग्रीन मफलर संबंधित है, किससे संबंधित है? ध्वनि प्रदूषण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न चौदह, भूपरिस्थिति भूपरिस्थितिकीय तंत्र के ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत है। तो ऊर्जा का स्रोत तो सबसे बड़ा सूर्य ही है, इसका आंसर भी सूर्य है। निम्नलिखित में से कौन सी बायोडीजल की फसल है? तो ये कौन सी है? जट्रोफा। ठीक है, बायोडीजल की फसल कौन सी है? जट्रोफा। प्रश्न अगला है सोलवा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो किस वर्ष पारित हुआ था? 1986, 1986 में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन सत्रह, भूमंडलीय तापमान का कारण है, कौन सा कारण है? कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि। ठीक है, ये कारण है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न अठारह, गंगा एक्शन प्लान को लाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस सुधार हेतु है? तो किसके लिए सुधार है भैया? ये तो सबको पता, जल की गुणवत्ता के लिए गंगा एक्शन प्लान लाया गया है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न उन्नीस, नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लोहा तत्व प्रचुर मात्रा में होता है? ये नाम याद रख लेना तीनों चीज़ों के, आंवला पालक गुड़, आंवला पालक गुड़। प्रश्न बीस, नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए, कछुआ, घड़ियाल, कौआ, बतख, मछली। इस सूची में से निम्न में से कौन सा दूसरे से भिन्न है? सिंपल है, कौआ, घड़ियाल, कछुआ, मछली। घड़ियाल, कछुआ, मछली ये जल में रहते हैं, कौआ कौआ तो वही पेड़ पौधे में रहता, आसमान में उड़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा है, दुर्गापुर लोहा इस्पात उद्योग किस देश की सहायता से स्थापित किया गया है? किस देश की सहायता से? तो ब्रिटेन की सहायता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवास का किन प्रवृत्तियों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है? किस पर प्रभाव पड़ता है आवास का? तो इन सभी पर, स्वास्थ्य पर, श्रम उत्पादकता पर, पोषण पर। इसका सही आंसर ये सभी। अगला क्वेश्चन है, कांच के जार तथा बोतलों को उनमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए किया जाता है दोस्तों ताकि उसके अंदर की जो नमी को पूर्णतः हटाने के लिए। प्रश्न चौबीस, स्वचालित वाहनों से निकलने वाली गैसों के प्रकाश रासायनिक परिवर्तन द्वारा प्रदूषक उत्पादक उत्पन्न होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओ एवं P A N. Next question है, सॉरी, निम्न निम्नलिखित किस आपदा में सागरीय दीवार का निर्माण किया जाता है जो ऊंची लहरों को आवासीय क्षेत्रों में आने से रोकते हैं? तो किसका निर्माण किया जाता है? सुनामी का। अगला जो है, मैं पेडागॉजी के फिर से की पंद्रह क्वेश्चन ला रहा हूँ। अभी क्लास तीस मिनट की हुई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास चल रही है। ईवीएस को हम देख ही लेते हैं ना आज। ईवीएस वैसे भी बहुत बड़ा चैप्टर होता है और अगर इससे तुम्हारा ईवीएस होता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि तुमको भटकना नहीं पड़ेगा ज़्यादा, इसलिए मैं ईवीएस पर जोर दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन, पर्यावरण का क्वेश्चन है पेडागोजी का। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानियों और कहानी कथन का प्रयोग करना चाहिए। तो किसके लिए? स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को और कल्पना करने की योग्यता का विकास करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरणीय समस्याओं पर नियंत्रण के लिए क्या होना अनिवार्य है? क्या होना अनिवार्य है? विचार एवं जागरूकता। हमको विचार करना चाहिए और लोगों को भी जागरूक करना चाहिए। एक इंसान एक को भी करेगा ना, ऑटोमेटिकली सभी लोग जागरूक हो जाएंगे। पहले हमको हमारे परिवार में जागरूक करना चाहिए। हो सकता है आपको मेरी बात बकवास लगे, लेकिन ये क्वेश्चन जब एग्जाम में देखोगे ना तो तुम पक्का एक दो को तो जागरूक करोगे। अगला क्वेश्चन है, दोपहर के भोजन दोपहर के भोजन अवकाश के बाद पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते समय आप यह पाते हैं कि बच्चे पाठ में रुचि नहीं ले रहे हैं, ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका आंसर है, पाठ को रोचक बनाने के लिए बहुआयामी बुद्धि पर आधारित दृश्य श्रव्य सामग्रियों का प्रयोग करेंगे, जैसे चार्ट या फिर प्रोजेक्टर वगैरह का उपयोग। फोर्थ क्वेश्चन है, बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधनों से परिचित कराने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए शिक्षक को? एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित संभावित ईंधनों के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर करना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा पांचवा, पर्यावरणीय समस्याओं पर नियंत्रण के लिए क्या होना अनिवार्य है? तो क्या होना अनिवार्य है? मार्गदर्शन और समाधान। प्रश्न छठवां, विद्यालय में घटित होने वाली दैनिक घटनाओं का विवरण तथा बालकों के व्यवहार परिवर्तन के मूल्यांकन के लिए किसका उपयोग होता है? किसका उपयोग होता है? एनेक्डोटल, मतलब घटनावृत्त का। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देख लेना। विद्यालय में घटित होने वाली दैनिक घटनाओं का विवरण और बालकों के व्यवहार परिवर्तन में मूल्यांकन का क्या किया जाता है? एनेक्डोटल। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरणीय अध्ययन, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निर्देशन किए जा सकते हैं। तो क्या किए जा सकते हैं? बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने और अवलोकन कौशलों को पैना करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां, बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधन से परिचित कराने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधनों पर चर्चा करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी कथन का प्रयोग कर, करना चाहिए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने के कल्पना करने, कल्पना की योग्यता का विकास करने में मदद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला, प्रश्न दस, खाद्य श्रृंखला की संकल्पना को पढ़ाने में विद्यार्थियों की अधिकतम भागीदारिता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण व्यूह रचना सबसे प्रभावी होगी? तो इसका सही आंसर है जीवों के प्ले कार्ड्स बनाना और विद्यार्थियों के समूह को विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं को सोचते हुए उन्हें व्यवस्थित करने के लिए कहना। अगला क्वेश्चन है प्रश्न ग्यारह, पर्यावरण अध्ययन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो कौन सा कथन गलत है? पर्यावरण अध्ययन की शिक्षा के आधुनिक दृष्टिकोण के अनुरूप उपयुक्त नहीं है। ठीक है, बाकी जो विकल्प हैं वो उस पर्यावरण अध्ययन के विषय के लिए एकदम सही है, जैसे एक सामाजिक और भौतिक पर्यावरणों द्वारा की गई पारस्परिक क्रिया का अध्ययन ही पर्यावरण अध्ययन है। ओके, दूसरा है पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के आधुनिक दृष्टिकोण के अनुरूप उपयुक्त नहीं है, ये तो नहीं है, गलत है वाले में ये आएगा, जो सही है वो वाला नेक्स्ट है। पर्यावरण अध्ययन एक परंपरागत विषय ना होकर एक स्वतंत्र विषय है, सही बात है। पर्यावरण अध्ययन का संबंध प्रत्यक्ष रूप से मानवीय संबंधों से है, सही बात है। पर्यावरण अध्ययन का नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवां, पर्यावरण अध्ययन का संबंध निम्नलिखित में से किस विषय से है? तो किस विषय से है? सभी से है, भाषा से है, विज्ञान से है, सामाजिक विज्ञान सभी से है। तेरहवां प्रश्न है, N C E R T की पाठ्य पुस्तकों में पर्यावरण अध्ययन को उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया गया है, तो किसमें दिया गया है? चिंतन और विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए। ठीक है, एन सी ई आर टी की जो बुक है उनमें। अगला क्वेश्चन है प्रश्न चौदह, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कहानियों और कविताओं का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। पर्यावरण अध्ययन में इनके प्रयोग का मुख्य उद्देश्य है, तो क्या है? सीखने के लिए संदर्भगत वातावरण प्रदान करना। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, एकीकृत उपागम के अंतर्गत पाठ्यक्रम निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित होना चाहिए? ए, इस पे जो है जीवन, जीवन केंद्रित सिद्धांत पर, वह दूसरा बी है व्यवहारिक पक्ष के सिद्धांत पर, सी है विषय के समन्वित इकाई, इकाई के सिद्धांत पर। ऐसे क्वेश्चन अक्सर आ जाते हैं कि इस पे क्या आएगा, केवल ए, केवल बी, केवल सी, ये सभी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है प्रश्न सोलह, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषाएँ उपलब्ध, प्रयुक्त सॉरी पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषाएँ हैं। इसका सही उत्तर है, इसका आंसर जो है आपको नीचे लिखकर भेजना है इसका आंसर, क्योंकि इसमें नहीं दिया है। तो ठीक है दोस्तों, मैं आशा करता हूँ। और अगला जो चैप्टर होगा संस्कृत विषय के बारे में होगा, और उसमें बहुत संस्कृत और इसी तरीके से क्रम वाइज लेंगे ना हम क्वेश्चन, एक ही सब्जेक्ट के क्यों पढ़े, जो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं पाँचों के पाँच सब्जेक्ट वैसे ही करें, तो दोस्तों आगे बने रहने के लिए चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और हो सके तो यार अपना प्यार भी दिखाओ, सपोर्ट करो। मैं खुद देखो अभी 11 बज रहा रात का, आपके लिए वीडियो बना रहा, कुछ तो सोचो, कुछ तो बात होगी इन क्वेश्चनों में, तभी बना रहा हूँ। तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, thank you for watch my video. आगे भी बने रहें हम मेरे साथ।